नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, खुशी खुशी अपनी सारी संपत्ति तुझे दे दूंगा अगर मेरी यह बात गलत निकली तो। मित्रों, मैं दावे के साथ कहता हूं कि आने वाले 11 दिनों में, यानी कि दिनांक 9 जनवरी से लेकर 20 जनवरी तक, इस समय के अंतराल में आपके जीवन में जो घटनाएं घटेगी उन घटनाओं के बारे में ना तो आज से पहले आपने सुना होगा और ना ही ऐसी घटनाओं को देखा होगा। मित्रों, जो घटनाएं आपके जीवन में घटने वाली है वह इतना बड़ा परिवर्तन लेकर आएगी कि आप भी हैरान रह जाएंगे, चौंक जाएंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है। वीडियो बहुत खास होने वाली है। हमारे गुरुजी ने बड़ी ही मेहनत से आप सभी के लिए समस्त ग्रहों की चाल के आधार पर एवं नक्षत्रों की चाल के आधार पर इस विशेष वीडियो का निर्माण किया है। तो हमारी इस मेहनत के बदले आपसे सिर्फ इतनी सी विनती है कि इस छोटी सी वीडियो को अपना कीमती समय देकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन सी घटनाएं आपके जीवन में घटेगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी, कौन सी चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल के आधार पर हम आपको प्रदान करेंगे। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं। मित्रों, भले ही आप उत्साह से लबरेज हो, भले ही आप बहुत आत्मविश्वासी हो, लेकिन फिर भी आप किसी ऐसे की कमी महसूस करेंगे जो आपके साथ नहीं है, जिसकी वजह से आपका मन उदास होगा, मन थोड़ा सा व्यथित होगा। आपके खर्चों में बढ़ोतरी अचानक से होने को दिख रही है, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति डगमगा सकती है। लेकिन घबराए नहीं, क्योंकि एक समय के बाद आपकी आर्थिक स्थिति सही साट हो जाएगी। और मित्रों, आपको बता देते हैं कि जो चीज़ें आपके लिए परेशानी का सबब साबित होती है वह चीज़ें जीवन से धीरे-धीरे दूर होती हुई नजर आ रही है। ऐसे विवादास्पद मुद्दों पर बहस करने से बचे जो आपके और प्रियजनों के बीच गतिरोध पैदा कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे विवादास्पद मुद्दों से छवि किसी और की नहीं, बदनामी किसी और की नहीं, बल्कि सिर्फ आपकी ही होगी। एक समय के बाद मित्रों, आप देखेंगे कि आपकी आंखों में चमक आने लगेगी और धड़कनें तेज हो जाएगी जब आप अपने सपनों की राजकुमारी से मिलेंगे।
अपने साथी को यूं ही हमेशा के लिए मिला ना माने। सड़क पर बेकाबू गाड़ी ना चलाएं और बेजा खतरा मोल लेने से आपको बचना चाहिए। जो सिंगल जातक है उनके जीवन में एक इतनी बढ़िया प्रेमी का दस्तक देगी कि राजकुमारी जैसी यह शहजादी आपके जीवन में चार चांद लगा देगी। मित्रों, आपको मनपसंद पार्टनर बहुत ही जल्द मिलेगा। अगर आप किसी को पहले से पसंद कर दे रहे हैं तो वह इंसान आपकी भावनाओं को समझेगा। आप अपने दिल की बात सुनोगे और सोशल मीडिया पर अपने साथी के साथ अपने मन की बातों को शेयर करेंगे। आज का समय मित्रों बहुत बारीकी से व्यतीत करने का है। दिखावा बिल्कुल भी नहीं करना है। कभी-कभी आप दिखावे के चक्कर में अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार लेते हैं। अपने विचारों और बोलने पर अंकुश रखना होगा। कब, कहाँ, किससे, कितना बोलना है और क्या विचार रखना है। आय में बहुत ज़्यादा सुधार होगा और आमोद प्रमोद और मनोरंजक प्रवृत्तियां पूरे समय आपके जीवन में चलती रहेगी। लोगों का मिलना जुलना आपको खुशियां प्रदान करेगा। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि आप गुस्से के शिकार भी हो सकते हैं, लेकिन गुस्सा जीवन को बिगाड़ कर रखता है, छवि को बिगाड़ कर रखता है, संबंधों को बिगाड़ कर रखता है। गुस्से से कभी किसी का भला नहीं हुआ है, तो अपने गुस्से पर थोड़ा सा कंट्रोल रखें। कुछ भी हो, अपने कार्यालय व सामाजिक और सार्वजनिक स्थान पर झगड़ा करने से बचें। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि वाहन का सुख भी मिलेगा। यदि आप कोई वाहन खरीदना चाहते हैं, चाहे वह टू व्हीलर हो चाहे फोर व्हीलर हो, जीवन में आने वाला है एक नया मेहमान। सामाजिक कार्यक्रमों में आप भाग ले सकते हैं और नौकरी में इच्छा विरुद्ध कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। प्रेमी और दोस्त के लिए समय उत्तम है। नए रिश्ते बनेंगे, आप अपने साथी के साथ समय व्यतीत करेंगे और प्यार का इजहार करने के लिए समय बहुत अच्छा है। मित्रों, आपको बता देते हैं कि बिजनेस के दृष्टिकोण से यह समय बहुत बेहतर होगा। यदि आप अपने बिजनेस में अर्थात व्यापार में निवेश करना चाहते हैं तो कर दीजिए। नई डील से परिवार में खुशी का माहौल होगा। नई डील से आपको अच्छा खासा मुनाफा भी मिलेगा। आपके मन में नए नए विचार उत्पन्न होंगे। अपने सब विचारों को एक साथ रखकर सोचे, इससे जो निष्कर्ष निकलेगा उससे आपको स्थितियों से निपटने में काफ़ी मदद मिलेगी। मित्रों, कोचिंग इंस्टीट्यूट से पढ़ाने का ऑफर आपको मिल सकता है। यदि आप काफ़ी लंबे समय से घर पर बैठे थे और कोई जॉब वगैरह आपको नहीं मिल रही थी, तो अचानक ही कोई ऐसी जॉब आपके हाथ लगेगी जो आपकी आर्थिक स्थिति के साथ साथ आपकी छवि में भी इजाफा लेकर आएगी। मित्रों, गायत्री मंत्र का जाप करने से आपका मन पूरी तरह से शांत रहेगा, इसलिए आप गायत्री मंत्र का जप करें तो जीवन में आपको शांति भी मिलेगी।
वहीं समय आपके लिए बेहतर है। कुछ पुराने संबंधों को आप ठीक कर सकते हैं और विवाह संबंध में मिठास आएगी और रात्रि भोज के लिए आप कहीं बाहर भी जा सकते हैं। वही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि बेकार के विवादों में बिल्कुल भी ना पड़े। मनोरंजन और सौंदर्य में इजाफे पर जरूरत से ज़्यादा वक्त खर्च ना करें। एक पारिवारिक आयोजन में आप सभी के ध्यान का केंद्र होंगे और आपकी ऊर्जा का स्तर बहुत ऊंचा रहेगा, क्योंकि आपका प्रिय आपके लिए बहुत सारी खुशी की वजह साबित होगा। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि दफ्तर की परेशानियों को हल करने में आपको मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे लोगों से जुड़ने से बचे जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं, क्योंकि ऐसे लोगों के जुड़ने से आपको कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। मित्रों, आपकी प्रतिष्ठा को कुछ लोग आघात पहुंचा सकते हैं। साथ ही किसी नए काम के लिए यह समय बहुत अच्छा है। आप नई गाड़ी खरीद सकते हैं, नया चीज़ें घर में ला सकते हैं और मित्रों, परिवार और बच्चों के साथ कुछ अच्छा समय बिताए, प्रियजनों के साथ आनंद का समय है। वहीं एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप आलस्य व थकान का अनुभव करेंगे। बेकार की बातें करने से परहेज करें और अपने रिश्तों और अधिक मजबूत बनाने की कोशिश करें। अपने रिश्तों को मजबूत बनाने की सलाह आपको इसलिए दी जा रही है क्योंकि मित्रों, रिश्तों की डोर बड़ी नाजुक होती है। यदि हम इन्हें दोनों हाथों से कसकर पकड़कर खींचेंगे तो यह टूट सकती है, इसलिए रिश्तों की डोर को बड़े ही प्यार से सुलझाएं। आपके किसी प्रियजन का मूड खराब भी हो सकता है, तो अच्छा होगा कि आप किसी बेकार की बहस में ना पड़े। धैर्य और सम्मान और मित्रों नर्मता से काम ले और व्यापारी वर्ग को फायदा हो सकता है। स्वयं के प्रिय के साथ अच्छी भांति बर्ताव करें। झूठे आडंबर को स्वयं की शान शौकत ना बनाए। प्यार संबंधों में तनाताने का माहौल रहेगा और सोलमेट से मिलने का समय है। सलाह लेकर ही किसी भी काम को करेंगे तो काम में सफल होंगे। घर में हंसी खुशी का माहौल बनाए रखें और बच्चों को सरलता अवश्य ही मिलेगी। मित्रों, समय बहुत खास आप लोगों के लिए रहेगा। आपकी कंपनी की किसी मल्टीनेशनल कंपनी से डील फाइनल हो सकती है और जो स्टूडेंट्स खेल कूद में इंटरेस्ट रखते हैं उनको बता देते हैं कि उनके लिए यह समय बहुत अच्छा रहेगा। लव मेट अपने पार्टनर को कुछ गिफ्ट कर सकते हैं जिससे आपके रिश्ते मजबूत होंगे। माँ दुर्गा को खीर का भोग लगाने से आपको धन लाभ होगा। संभव है आपके जीवन साथी के साथ की गई योजनाएं सफल हो जाए और विवाह के लिए यह समय बहुत अच्छा है। मित्रों, आपके दिल के सबसे करीबी व्यक्ति आपको कोई खुश खबर या सरप्राइज दे सकता है जिससे आपका दिन बन जाएगा और परिवार के सदस्यों की सलाह आपके लिए लाभदायक साबित होगी। तो वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर करते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाए।